प्रिया कबूलेगी अपना गुनाच और ये सब कुछ गोपी का record कर लेती है और अब सारे सबूत पुलीस के सामने और घरवालों के सामने गोपी का ले आती है जिसके बाद यहाँ पर प्रिया को जेल जाने से कोई नहीं रोक पाएगा तो देखने को मिलने को मिलने वाला है कि प्रिया अब यहां पर जाते जाते गोपी का सारे साइन भी इसे करवा लेती है कि जब तक स्मझाइन नहीं करोगी तब तक यह केश वापस नहीं लिया जाएगा वो जेल नहीं जाने के डर के मारे वो इन पेपर्स पर साइन कर देती है और वापस सारे शेर्स सक्सम के और मोधी परिवार के नाम हो जाते हैं तो भाई गोपी का एक बार फिर से मोधी परिवार को और शक्षम को बचा तो लेती है और दूसरी तब एक कहानी और है जिसका खुला सा मितिला करते नजर आएगी एक औरत का जो की भागने वाली है वो भी मिस्टर मोधी के चंगुल से अब देखते हैं कि कहानी में दूसरा कौन सा मोडाता है